ये है हमारा प्यारा भारत, ये है ईस्ट, ये है वेस्ट, ये north and this is south. तो आप ईरान देख रहे हो, ये जो है रेड कलर में ये ईरान है। इसका मतलब ये है कि this is north west of India, right. देखिए ये भारत है, यहाँ से सिंधु नदी जो है इंडस रिवर जाती है, ठीक है। और ये जो ईरानियन है ये इंडस रिवर को जानते थे। आगे पता चलेगा इसके बारे में क्यों मैं ये मैप बता रहा हूँ। एक्चुअली जियोग्राफी जब मैं बताऊँ और मैप ना बताऊँ तो बिल्कुल व्यर्थ है। हमारा प्यारा भारत, और यहाँ है ग्रीस, है ना। ये भी आप देखिए बिल्कुल नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में है। तो चलिए इस वीडियो में हम अपने प्यारे भारत को जानते हैं। प्रत्येक भारतवासी को इसके बारे में जानना चाहिए, काफ़ी इम्पोर्टेंट भी है एग्ज़ाम के लिए। तो क्या-क्या नाम है इंडिया का आदिकाल से, एंशिएंट टाइम से और अब तक क्या-क्या नाम है। ऐसे तो कई नाम हैं, हर किसी को इसमें इंक्लूड करना पॉसिबल नहीं है। इसमें से कुछ नाम है और कुछ नाम आपको पता है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे भारत नाम। ये भारत नाम कैसे पड़ा? तो भारत नाम एक्चुअली इसको हम पूरा बोलते हैं भारतवर्ष। और ये ऐसा कहा जाता है, ऋग्वेद में ऐसा लिखा हुआ है, हमें पता है ऋग्वेद हम सबसे पुराना वेद है। 1500 बीसी है ना, 1500 ईसा पूर्व में यह लिखा हुआ था, है ना। BC means before common era, है ना। ये आपको कह सकते हैं BC means before Christ, means Jesus Christ के जन्म के 1500 वर्ष पहले ऋग्वेद की रचना हुई थी। और उस वेद में ऐसा लिखा हुआ है कि ऋषभ देव के जो सन थे, पुत्र थे भर, भरत जिनका नाम था, उनके नाम से हमारे देश का नाम भारतवर्ष हुआ। दूसरा, हम जानते हैं हमारे देश को इंडिया कहा जाता है। ये इंडस रिवर के कारण हुआ है। चलिए इंडस रिवर कहाँ पे है इसका मैप देख लेते हैं। आप यहाँ इंडिया का मैप देख पा रहे हैं। यहाँ पे जो ब्लू लाइनिंग आपको दिख रही है, है ना, ये रिवर की लाइनिंग है और यही जो है इंडस रिवर है। मीन्स ये पाकिस्तान से होकर गुजरती है और हमारे इंडिया में जम्मू कश्मीर से होकर यह गुजरती है। देखिए मैप में मैंने ईरान दिखाया और ग्रीस दिखाया है ना। ग्रीस मीन्स जिसे हम यूनान भी कहते हैं। मैंने इसलिए दिखाया, देखिए इंडिया का नाम इंडस रिवर के कारण पड़ा। क्यों पड़ा? तो इसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है, है ना। अब ईरान और ग्रीक जो थे वो 2500 साल पहले इंडस रिवर के बारे में जानते थे, क्योंकि मैंने नॉर्थ वेस्ट में मैंने शो किया कि उसकी डायरेक्शन जो है ईरान और इराक की या ग्रीस की वो नॉर्थ वेस्ट में है, तो वहाँ से वो इंडस रिवर को जानते थे पहले से ही। तो वो इंडस को हिंदोस या इंदोस के नाम से वो प्रोनाउंसिएट करते थे। तो इस तरह से जो उस रिवर के बगल में कंट्री थी जो कि हमारा इंडिया था, इसलिए उसे वो इंडिया कर कर जो है वो कहते थे। तो इस तरह से हमारा देश का नाम इंडिया पड़ा। Next one is Al Hind. Arabian ने हमारे देश को अल हिंद नाम से पुकारा। अब बात कर लेते हैं हिंदुस्तान की। हिंदुस्तान नाम कैसे पड़ा? तो टर्किश ने हमारे देश को हिंदुस्तान कहा। क्यों कहा? क्योंकि यहाँ हिंदू की आबादी उस टाइम काफ़ी ज़्यादा थी, तो टर्किश लोगों ने हमारे देश को हिंदुस्तान नाम से जाना।